जय हिंद दोस्तों, एस एस ज्ञान मस्ती में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? मैं भी ठीक हूँ। तो आइए, आज मैं आपके लिए calendar लेकर आया हूँ। आज मैं आपसे बातें नहीं कर पाऊँगा, तो आइए। तो दोस्तों, calendar आज आपको कुछ नया दिख रहा होगा। आज मैंने आपका हाथ का चित्र बनाया है और जहाँ हाथ की रेखाएं होती है वहाँ आज calendar लिखा हुआ है, यानी आज से आपके हाथों पर calendar छप जाएगा। तो आइए, तो इसमें, इसमें पहले चार छोटी-छोटी बातें, जिस तरह से आप हम आपके पास हाथ होगा, सॉरी आपके पास हाथ होगा, इसमें चार उंगली है, दिख रहा होगा। उसी प्रकार चार बातें भी है और ये चार बातें आप जानते भी होंगे, और लेकिन फिर से आप जान लीजिए इसको। इसमें एक है लीप वर्ष और दूसरा है साधारण वर्ष। इन दोनों में अंतर क्या-क्या है? तो पहला अंतर यह है कि लीप वर्ष को हम पहचानेंगे कैसे। तो लीप वर्ष को पहचानने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, हम चार से डिवाइड करते हैं। यदि वह कट जाता है तो हम कहते हैं कि वह लीप वर्ष है। लेकिन समस्याएं खड़ी हो जाती है। समस्याएं क्या खड़ी हो जाती है कि ठीक है, 2016, 2016 में चार से भागा देते हैं तो कट जाती है, यानी लीप वर्ष है। 2017 इसमें चार से भागा देते हैं तो नहीं कटता है, अर्थात यह साधारण वर्ष है। लेकिन फिर लिखते हैं हम 1600, 1600 में चार से भागा देते हैं तो कट जाती है, अर्थात ये लीप वर्ष होगा। एक लिखते हैं 1700, यानी 1700 में भी चार से भागा देते हैं तो कट जाता है, तो क्या ये भी लीप वर्ष होगा? लेकिन ये आपका साधारण वर्ष हो जाता है। समस्या यहाँ खड़ी जाती है। इसीलिए फिर मैंने दूसरी बात लिखा कि 400 से भागा। अब कहिए सर कभी 400 से बोल रहे हैं, कभी 4 से बोल रहे हैं। तो दोस्तों जब अंतिम में डबल सुनना रहे ना, जब अंतिम में डबल सुनना रहे अर्थात शताब्दी रहे अर्थात सेंचुरी रहे ना, तो आप 4 से नहीं 400 से भागा देंगे। क्या हम, हमने क्या बोला दोस्तों? अंतिम में डबल सुनना रहे, शताब्दी रहे अर्थात सेंचुरी रहे, तो आप 4 से नहीं भागा देकर 400 से जांच करेंगे, अर्थात 400 से ही कट रहा है तो ये लीप वर्ष हो गया, ये 400 से कट रहा है तो ये नहीं कट रहा है 4 से, अर्थात ये साधारण वर्ष हो जाएगा। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों कि पहला आप समझ गए होंगे। चलिए तो दूसरा, हाँ तो जो नहीं कटे, जो 4 से भी नहीं कटे और 400 से भी नहीं कटे, जो मतलब जो ये फॉलो कर दिया, जो नहीं फॉलो किया वो टोटल किसमें चला जाएगा? साधारण वर्ष। अर्थात ये आपका हो गया लीप वर्ष, लीप वर्ष, ये आपका साधारण वर्ष और ये भी आपका साधारण वर्ष हो गया, जो कि 4 से कटा लेकिन 400 से नहीं कट रहा। आइए दूसरा, दूसरा है फरवरी।
लीप वर्ष में फरवरी जो होता है दोस्तों वह 29 दिन का होता है। यही सबसे बड़ा वजह है calendar का। calendar का सबसे बड़ा रोने वाला काम यही है दोस्तों कि लीप वर्ष में जो होता है, एक जो वो लीप वर्ष का जो फरवरी मंथ होता है वह 29 दिन का होता है, लेकिन इस साधारण वर्ष में सभी क्या होता है आपका 28 दिन का होता है। और तीसरा, तीसरा और मज़ेदार है दोस्तों, जो कि इसका टाइप टू, calendar का टाइप टू जो कंपेरिजन वाला कहते हैं कि फलना आदमी मतलब खुशी है, एक मतलब एक यूपीएससी में एग्जाम पूछा है कि खुशी ने 8 अगस्त 2015 को अपना जन्मदिन मनाया है तो अगला जन्मदिन कब होगा, यानी टाइप टू में आता है दोस्तों खुशी, तो अगला जन्मदिन कब मनाएगा। तो इस टाइप वाला को हिसाब बनाने के लिए दोस्तों ये ज़रूरत होता है। ऐसे तो हम इसका जरूरत नहीं पड़ने देंगे, हम एक ब्रह्मास्त्र चलाएंगे उसमें आपका टोटल बन जाएगा, लेकिन फिर भी आप इसे भी याद रखें, समय समय पर ये भी काम देता है दोस्तों। तो क्या होता है, एक तीसरी बात है कि 1 जनवरी को जौन सा दिन पड़ेगा दोस्तों लीप वर्ष में, उसका लास्ट मंथ में, लास्ट मंथ के अंतिम दिन में उसका दोस्तों एक अगला दिन होगा। अर्थात यहाँ यदि 1 जनवरी को सोमवार है लीप वर्ष में, यदि 1 जनवरी को सोमवार है तो 31 दिसंबर को दोस्तों मंगलवार होगा, अगला दिन होगा। यदि यहाँ मंगलवार है तो 31 दिसंबर को क्या होगा दोस्तों, बुधवार होगा। ये सिर्फ और सिर्फ किसमें होता है दोस्तों, लीप वर्ष में। लीप वर्ष में 1 जनवरी को यदि बुधवार है तो अगला दिन दोस्तों क्या होगा, गुरुवार होगा, बृहस्पतिवार होगा। ये सिर्फ और सिर्फ किसमें होगा दोस्तों, लीप वर्ष में। जबकि साधारण वर्ष में ऐसा नहीं है। साधारण वर्ष में 1 जनवरी को जौन सा दिन पड़ेगा उसी वर्ष, उसी वर्ष अंतिम मंथ के लास्ट दिन में ही वही दिन पड़ेगा। अर्थात यहाँ सोमवार है दोस्तों तो यहाँ भी सोमवार ही होगा, यहाँ मंगलवार है तो यहाँ भी मंगल होगा। साधारण में क्या होगा दोस्तों, बदलता नहीं है। इसमें क्या होता है, एक दिन अगला बढ़ जाता है। हम उम्मीद करते होंगे 1% बोनस कर रहा है आपको, चलिए कोई बात नहीं, वो भी हो जाएगा, वो आपका 1% यहाँ कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, क्लियर। तो अगला है चौथा लिखा दोस्तों कि 1 मार्च 31 दिसंबर को, यानी लीप वर्ष में 1 मार्च को जोन सा दिन पड़ेगा, 31 दिसंबर को भी वही दिन पड़ेगा। अर्थात यहाँ दोस्तों सोम है तो यहाँ भी आपका सोम ही होगा। कहिए सर चौपट कर दिए आप। अभी आप चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे थे कि लीप वर्ष में 1 जनवरी को मतलब कि जोन दिन पड़ता है तो लास्ट मंथ में लास्ट दिन एक दिन अगला होता है, और आप कह रहे हैं कि यहाँ पे तो बदल जाएगा। यही तो बात है दोस्तों, यही तो छोटी-छोटी बात जो आप छोड़ देते हैं और यही आपकी छोटी बात आपकी समस्या बनकर खड़ी हो जाती है। दोस्तों हमने कहा कि फरवरी जो होता है लीप वर्ष में 29 दिन का होता है, जब तक फरवरी शामिल नहीं होगा तब तक वो अगला दिन नहीं होगा। अर्थात इसमें 1 जनवरी है, अर्थात फरवरी इसमें शामिल हुआ, इसीलिए वह एक दिन अगला हुआ। इसमें फरवरी शामिल नहीं हुआ है लीप ही वर्ष, लेकिन आपका एक दिन शामिल नहीं हुआ, इसीलिए इसमें चेंज नहीं हुआ।
इसमें भी वही होगा दोस्तों, यहाँ सोम है तो यहाँ सोम ही होगा, इसमें भी यहाँ सोम है तो यहाँ सोम ही होगा, इसमें कोई चेंज नहीं होता है, चाहे एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर लें और चाहे एक मार्च से इकतीस, इसमें चेंज नहीं होता। इसमें थोड़ा चेंज होता है दोस्तों, यदि एक जनवरी लें और इकतीस दिसंबर लें तो एक दिन बदल जाता है, एक फरवरी आने के कारण उनतीस दिन हो जाने के कारण, एक दिन बढ़ जाने के कारण। और इसमें क्या हुआ, एक मार्च इकतीस दिसंबर तक में नहीं बदलता है क्योंकि आपने फरवरी इसमें लिया ही नहीं, फरवरी को आगे से लिए हैं, इसलिए हमने एक मार्च लिया। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप ये समझ गए। एक पांचवी बात, लीप वर्ष जो आता है दोस्तों वह चौथे वर्ष आता है। लीप वर्ष जो आता है दोस्तों वह चौथे वर्ष आता है। छोटी सी बात। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप चारों बातें समझ गए होंगे। इसकी यूज नहीं के बराबर में होगा, आप जिस लेवल का आपका यदि आपका आपका रेलवे तक ले एसएससी तक ले सीमित होगा तो आपको यहीं तब इसका जरूरत नहीं पड़ेगा जो हम मेथड बताने वाले हैं। लेकिन यदि आप यूपीएससी और एस यूपीएससी, सी सेट ये सब का बनाते हैं, कैट मैट ये सब का बनाते हैं, तो उसमें आपको दोस्तों थोड़ा सा दिक्कत होगा, इसीलिए इसका भी जरूरत पड़ेगा। ऐसे आप जितने भी साधारण एग्जाम हैं मैं एक ही कॉन्सेप्ट और उस पर लेकर चला जाऊँगा। आइए, तो मैं वो कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ, वह है पंजा, यानी इसकी जरूरत नहीं पड़ेगा। इसकी जरूरत आपको तब पड़ेगा जब आप इसका हाई लेवल का क्वेश्चन बनाएंगे calendar का, तब। लेकिन फिर भी मैंने बता दिया और कोई बाहरी चीज़ हमने नहीं बताया, जनरली चीज़ है जो कि आप सब चीज़ यही बताता है और इसीलिए मैंने भी बता दिया। तो आइए, आपने इन चारों चीज़ों को जान लिया, जानना भी जरूरी था। लीप वर्ष साधारण वर्ष नहीं जानेंगे तो फिर दिक्कत है, उसका जरूरत पड़ता है, इसमें भी पड़ता है। तो आइए दोस्तों, मजे की बात अब आएगा। बताइए, आपके पास हाथ है ना, ये कितने उंगली है? तो आप कहेंगे चार है। हमने एक को झांप लिया और मैंने लिख कर भी लाया है। बताइए दोस्तों, इसमें सबसे छोटा कौन सा है? तो आप कहेंगे इसमें कहने की क्या बात है, छोटका कानी उंगली से छोटा है। दोस्तों इससे बड़ा कौन है? ये है। इससे बड़ा कौन है? ये है। इससे बड़ा कौन है? कि ना, ये तो छोटा है सर, लेकिन महत्व में बड़ा है दोस्तों। आप ट्रेन पर, बस में कहीं भी जाते हैं तो उंगली से हुर हुर के इसी से रुइया निकालते हैं, अर्थात ये महत्व में बड़ा है। नहीं, हर जगह उंगली करने में काम यही आता है, अर्थात ये महत्व में बड़ा है। तो ये सबसे छोटा है, ये सबसे बड़ा, इससे बड़ा ये है, इससे बड़ा ये है, इससे बड़ा ये है। इस बड़ा छोटा करने से दोस्तों बताइए, चार उंगली एग्जाम में आपके साथ जाएगा कि नहीं जाएगा? ये चार उंगली जाएगा ना, बस ये चार उंगली देखकर आप एग्जाम पता लगा लेंगे कि क्या होगा। तो ये ये बस बड़ा छोटा करने से दोस्तों ये चार उंगली एग्जाम ले जाने से आपको फायदा ये होगा कि आपका वर्ष कोड, वर्ष कोड याद हो गया, वर्ष कोड याद हो गया दोस्तों, वर्ष कोड याद हो गया। यानी कि छोटका क्या है दोस्तों, छोटका, छोटका, छोटका मतलब छो, यानी इसका जो जो छोटका पर आएगा उसका वर्ष कोड क्या होता है दोस्तों, छः।
तो कोड अभी रहने दीजिए, पहले ये देख लीजिए, पहले छोटका इस सोलह सौ है, बताइए इससे बड़ा है ना तो इस सत्रह सौ होगा, ये बड़ा है ना तो अट्ठारह सौ होगा, ये इससे बड़ा है ना, कैसा महत्व बड़ा है तो उन्नीस सौ होगा, यानी सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ। जो छोटका पर आएगा दोस्तों, छोटका, छोटका मतलब छः, अर्थात इसका वर्ष कोड होगा छः। इसका वर्ष कोड क्या होगा दोस्तों, इसका वर्ष कोड होगा छः। छः सम है कि विषम संख्या है, तो आप कहेंगे सम संख्या है, तो अब घटते क्रम में लिख दीजिए छः चार दो जीरो, छः चार दो जीरो, छः चार दो जीरो, अर्थात क्या कहें दोस्तों, ये क्या है सोलह, ये क्या है सत्रह, ये क्या है अठारह, ये क्या है उन्नीस, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, छः छोटका छः, छोटका छः चार दो जीरो। उसके बाद कोड दोस्तों घटते क्रम में लिखना है, कोड क्या लिखना है, घटते क्रम में। वर्ष क्या है सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ। ऐसे भी लिख सकते हैं दोस्तों सोलह सौ, अर्थात यहाँ सोलह सौ लिखिएगा यानी छः, यानी इसका कोड छः होगा। उसके बाद घटते क्रम में लिखना है दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि वर्ष कोड आपको याद हो गया होगा। आप कहेंगे सर आपने उन्नीस सौ तक ले बताया, दो हज़ार बीस आ जाए, इक्कीस आ जाए, बाईस आ जाए, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। आप घड़ी की दिशा में घूम जाइए, सोलह सौ, सत्रह सौ, अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, बीस सौ, इक्कीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ, चौबीस सौ, पच्चीस सौ, छब्बीस सौ, सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ, तीस सौ, इकतीस सौ, ऐसे करेंगे दोस्तों। कहिए सर अब मतलब आप सोलह सौ से कम रहे तब, नौ सौ रहे तब, ग्यारह सौ रहे तब, सोलह सौ उल्टा घूम जाइए घड़ी की विपरीत दिशा, सोलह सौ, पंद्रह सौ, चौदह सौ, तेरह सौ, बारह सौ, ग्यारह सौ, उल्टा घूम जाइए। तो ये दोस्तों उसका जरूरत पड़ता नहीं दोस्तों, सोलह सौ के बाद ही एग्जाम में आता है, सपोज आएगा, इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो हम उम्मीद करते हैं कि वर्ष कोड याद हो गया कि ठीक है सर, वर्ष कोड तो ऐसा याद था और याद करा दिया तो याद भी हो गया। चलिए एक मजे की बात और है, आप ये बताइए वर्ष में कितने महीने होते हैं, तो आप कहेंगे बारह। उसे चार भाग में बांट दीजिए, इसलिए मैंने चार उंगली लिखा है, आप चार भाग में बांट दीजिए। जनवरी फरवरी मार्च, तीन पोल हैं दोस्तों, एक उंगली में कितने पोल है, एक दो तीन पोल, कितने उंगली है, चार पोल, यानी तीन चौक बारह, यानी बारह मंथ का बिल्कुल बढ़िया से दर्शा रहा है, इसीलिए मैंने पार दिया दोस्तों। चार तिया बारह, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, अर्थात दो उंगली में जून तक ले खत्म, जून, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर फिर खत्म, छः छः। हम समझ सकते हैं दोस्तों कि आप ये चार उंगली पर एक वर्ष पूरा महीना बोल सकते हैं। जनवरी फरवरी मार्च पहले उंगली में, जनवरी फरवरी मार्च, अप्रैल मई जून, जून दूसरी उंगली तक में, अप्रैल, जुलाई अगस्त सितंबर तीसरी उंगली में, जुलाई अगस्त सितंबर, जुलाई अगस्त सितंबर तीसरी उंगली में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर ये चौथे उंगली में। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस उंगली पर बैठा दिए हैं कि हाँ सर, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर आपने बिल्कुल कर लिया।
जब इतना कर लें दोस्तों तो आइए एक चीज लिखते हैं। इस उंगली पे ना, इस उंगली पे, इस कानी उंगली पे जीरो तैंतीस क्या लिखे हैं दोस्तों, इस उंगली पे जीरो तैंतीस और इस उंगली पे जीरो पैंतीस, इस पे लिखे हैं जीरो तैंतीस, इस पे लिखे जीरो पैंतीस, छह सौ चौदह छह सौ पच्चीस, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस, नीचे के बाद कहाँ जाना है दोस्तों, डायरेक्ट ऊपर, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस। फिर से दोस्तों बस उंगली पर लिख लीजिए जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस। दोस्तों आपको, आपको याद हो गया होगा, हम उम्मीद करते हैं। जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस। कहिए ना सर, हमको एगो मास्टर साहब याद कराए हैं, जीरो तैंतीस आप याद करा रहे हैं, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस, हमको एगो मास्टर साहब याद कराए हैं, ये वाला याद कराए हैं सर, एक सौ चौवालीस जिसमें वर्गमूल भी निकल जाता है, एक सौ चौवालीस पच्चीस छत्तीस, इसका वर्गमूल नहीं निकल, ये वाला याद है, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। अब यदि ई वाला याद रखेंगे तो हम कहेंगे एगो और याद कर लीजिए, हम कहेंगे वो और याद कर लीजिए। तो दोस्तों कोड कितना होगा इसका डिफरेंट नहीं, आप ये याद रखिए। आप कोई भी कोड कहें बनाने के लिए तब आंख मूंद के बना दीजिएगा, कुछ नहीं दोस्तों। हमने कहा जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस याद कराने बोल रहे हैं, अब बस वो की क्या सब इसमें एक एक जोड़ दिया है। आप ही कहेंगे भले उसको पता नहीं है कि एक एक जोड़ने बाद ये आता है, वो सिर्फ हाथ कराता है, तो एक एक जोड़ दीजिए तो ये आ गया, इसमें एक एक जोड़ दीजिए तो ये आ गया अगला कोड। ऐसा होता है दोस्तों। फर्क ये, ये है कि इसमें हम कहेंगे कि सोमवार एक, सोमवार एक, मंगल दो, बृहस्पति तीन, ऐसे करेंगे, ये कहेगा संडे से एक करेगा, ये शनिचरे से एक करेगा। तो दोस्तों सोमवार एक करने में ठीक लगता है कि एतवार एक ठीक करने में लगता है? कहेंगे ना सर सोमवार एक करने में ठीक लगता है, तो हटा दीजिए दोनों को। अगर जो कोई कहे कि एक कोड याद रखो तो तुम कहना ये नहीं एगो और याद करो, फिर कहेगा वो नहीं तो ये याद रखो, सब में एक एक जोड़ देना हो जाएगा। ध्यान रखना दोस्तों, जहाँ छः एक सात होता है ना, सात की जगह पर जीरो लिखा जाता है, छः एक सात होता है, छः एक सात की जगह पर क्या लिखा जाता है जाता है दोस्तों जीरो। तो हम उम्मीद करते हैं कि जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस आपको याद हो गया होगा। जनवरी फरवरी मार्च यानी जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जीरो पैंतीस यानी जीरो पैंतीस, और जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून यानी छः सौ चौदह, और जुलाई अगस्त सितंबर, जुलाई अगस्त सितंबर क्या होगा दोस्तों छः सौ पच्चीस, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस। हम उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये कोड आपको याद हो गया होगा, और कोई भी कोड आपको बनाने भी कहेगा तो आप बक्सेंगे नहीं, आप कहेंगे ढेरे कोड बना देंगे हम, हजारों कोड बना देंगे। देखिए बस इतना याद रखना है दोस्तों। इसके बाद सॉरी, इसके बाद आपको और कुछ याद रखना है। सोमवार एक मंगल बुध करना तो आपको आता ही है, बस उसको लिखे नहीं है, बस यही दोनों आपको याद रखना है। आप कोई भी हिस्सा बना लेंगे। जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारे भारत आज़ाद हुए थे, बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। तो आइए, कुछ नहीं करना है, पंद्रह को पंद्रह ही लिख देंगे और सैंतालीस को सैंतालीस से ही छाप देंगे। क्या दोस्तों इसके लिए सूत्र चाहिए आपको? क्या पंद्रह को पंद्रह और सैंतालीस को सैंतालीस जो रहेगा, जो रहेगा डेट वही नहीं लिख सकते? कहेंगे जी सर इतना तो लिख सकते। अगस्त का दोस्तों, अगस्त किस उंगली में आया था? तीसरा उंगली में। जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, अर्थात किसमें आया दोस्तों? जुलाई अगस्त, यानी छः सौ पच्चीस, यानी दूसरा जुलाई अगस्त सितंबर, जुलाई अगस्त सितंबर, यानी दूसरा, यानी छः सौ पच्चीस, छः दो पाँच, अर्थात अगस्त का रहा दोस्तों दो। ये क्या एग्जाम में चार उंगली आपके साथ नहीं जाएगा? जाएगा ना, तो बस आपको याद रहेगा, हंड्रेड परसेंट याद रहेगा। तो आइए अगस्त का दो, आइए दोस्तों ये आ गया उन्नीस, सदी आ गया दोस्तों, इससे सदी का पता चलता है, ये जो रहे वही सदी हुआ। कौन सी सदी चल रहा है दोस्तों? उन्नीस। ये उन्नीसवीं सदी चल रहा है, तो उन्नीसवीं सदी के लिए हमने क्या बताया था? तो आपने कहा था सर कि छटका सोलह सत्रह, इससे बड़ा सत्रह, इससे बड़ा अठारह, इससे बड़ा उन्नीस, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, यहाँ सर छः था छटका छः चार दो जीरो, अर्थात उन्नीस परसेंट जीरो आता है, जीरो लिख दिए। इन चार चीज़ों के बाद दोस्तों एक चीज़ और लिखना है, और वह है कि इनमें चार से भाग दे के लिखना है दोस्तों, क्योंकि लीप वर्ष जो होता है प्रत्येक चौथे वर्ष आता है, इसलिए हमने चार से भाग देकर इसका भी ओड कोड निकाल, ओड डे निकाल लेते हैं। तो आइए दोस्तों चार से भागा देंगे, क्या आएगा? पूर्णांक भाग लिखना है, वो कन्फ्यूजन होगा, पूर्णांक भाग लिखा शेष भाग लिखाएगा, तभी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। पूर्णांक भाग लिखना है, चार से भागा देकर क्या आएगा? पूर्णांक भाग ग्यारह चौक चौवालीस, शेष वाला छोड़ देना है, और सात से भाग देकर दोस्तों शेषफल निकाल लेना है। सात से भाग देकर दोस्तों शेषफल, सात से भाग देकर दोस्तों शेषफल दिख रहा होगा, वहां नहीं दिख रहा था। सात से भाग देकर दोस्तों देखिए सर यही तो कन्फ्यूजन होता है, चार से भाग देकर सर पूर्णांक भाग लिखे और सात से भाग देकर शेषफल लिखे, हमको यही कन्फ्यूजन हो जाएगा बाद में चल के, चार से भाग कर देकर क्या लिखे थे और सात से भाग देकर क्या लिखे थे, कन्फ्यूजन नहीं होगा दोस्तों। सौ से सात और सौ से शेषफल पर ध्यान देना दोस्तों, और चार से भाग देकर जब ये याद हो तो कि सौ से सात सौ से शेषफल पर ध्यान देना है, तो इसमें चार से भाग देकर क्या होगा दोस्तों? पूर्णांक हो जाएगा, यानी सौ से सात सौ से शेषफल, बस शेषफल। तो शेषफल पर ध्यान देना है तो बाकी हटा देना है। तो दो इसको दे दीजिए दोस्तों, सैंतालीस दो उनचास खत्म, क्योंकि हमें तो शेषफल चाहिए, जो कट रहा है उसको हटा देंगे। सात दूना चौदह, तो यहाँ से एक बच जाएगा शेष, और इसमें यदि बारह, बारह में सात से भाग दीजिए तो पाँच, पाँच मतलब शुक्रवार, पाँच मतलब दोस्तों शुक्रवार, पाँच मतलब सोमवार मंगल बुध बृहस्पति शुक्र, पाँच में कितना जो शेष निकलेगा दोस्तों उसको गिन देना सोमवार एक से करके, पाँचवा शुक्रवार। हम उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप ये भी समझ गए होंगे।
अगला दोस्तों 26 जनवरी 1950, इसी दिन संविधान लागू हुआ दोस्तों, गणतंत्र दिवस इसको मना, इस दिन मनाया जाता है, इसी दिन संविधान भी लागू हुआ था हमारा। तो इसमें आइए दोस्तों क्या करना है, कहिए सर आप तो बड़ा सिंपल बताए थे, 26 को 26 ही लिख देंगे, 50 को 50 ही लिख देंगे, जो से जनवरी जो से जीरो, दो गो ऐसे याद रहता है दोस्तों, जो से जनवरी जीरो, एगो ओ से अक्टूबर तो जीरो, दो गो तो ऐसे याद रहेगा, ऐसो रहे ना रहे कोई दिक्कत नहीं आपको, तो जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस करना सिखाइए दिए। तो आइए तो छब्बीस के छब्बीस लिख देंगे, पचास के पचास लिख देंगे, जनवरी का जीरो उन्नीस में क्या होगा दोस्तों, तो कहिएगा छोटका सोलह, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, छः चार दो जीरो जीरो। चौथा की जगह चौथा पांचवा जगह पर क्या लिखेंगे दोस्तों, शताब्दी जो अथी लीप वर्ष जो होता है दोस्तों चौथे वर्ष आता है, तो क्या करना है इसे चार से भाग देके पूर्णांक भाग लिखना, यानी बड़चौक अड़तालीस, जो पूर्णांक भाग लिख देना है, अब बटा सात, सौ से सात दोस्तों, सौ से शेषफल पर ध्यान देना है, सौ से सात, सौ से शेषफल पर ध्यान देना, सात से भाग देकर। कि सर पचास है, सात से भागा देंगे तो उनचास खत्म, बच गया यहाँ शेष एक। पच्चीस छब्बीस है, सात से भागा देंगे इससे सत्या इक्कीस, यहाँ बच गया पाँच, और बारह है, सात से भागा दे दीजिए, यहाँ भी पाँच, अर्थात पाँच एक छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह में सात से भागा देंगे दोस्तों कितना बचेगा, तो सात चार ग्यारह, अर्थात शेष चार, चार मतलब दोस्तों बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार, अर्थात जिस दिन हमारा देश गणतंत्र हुआ था दोस्तों, जिस दिन हमें हमारा, हमारा देश संविधान लिया था, उस दिन कौन सा दिन था, बृहस्पतिवार था दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप ये भी समझ गए होंगे। तो दोस्तों आप उस टाइप का निकाल लेंगे, लेकिन कंडीशन क्या है, लोग इसको बताते भी हैं ना, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस और छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस, तो करते क्या है दोस्तों, कहते हैं कि ये तो ठीक है, ये आप याद रख सकते हैं, रख, होता है, लेकिन जनवरी में और फरवरी में कोड बदल जाता है। यदि लीप पर, ये साधारण वर्ष के लिए बताता है, साधारण वर्ष के लिए बताता है, जनवरी में छः हो जाता है और फरवरी में दो हो जाता है, तो ये लीप वर्ष के लिए हो जाता है। सब कुछ यही रहेगा, सब कुछ यही होगा। साधारण के लिए बताएगा और हम कहेंगे कुछ नहीं, सब के लिए यही होता है। हम कहेंगे दोस्तों कुछ नहीं, सब के लिए यही होता है। कहिए ये कैसे हो सकता है सर, तो देख लीजिए। मान लिया जाए कि हम कहते हैं एक जनवरी 2020 आपका लीप वर्ष है, देख लीजिए कौन सा दिन होगा, एक जनवरी कौन सा दिन होगा, को कौन सा दिन होगा, कौन सा दिन होगा, एक जनवरी 2020 को कौन सा दिन होगा, अभी देख लेते हैं। तो एक का एक लिख देंगे, बीस का बीस लिख देंगे, जो से जनवरी जो से जीरो, अब बीसवीं सदी का हो जाएगा दोस्तों सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, अर्थात छोटका प्राय छोटका मतलब कोड छः।
एक और लिखना है दोस्तों, इसमें चार से भागा देकर पूर्णांक भाग चार से भागा देंगे तो यानी पाँच हो जाएगा बटे सात। सब कुछ वैसे करना है। हमने कहा लीप वर्ष के लिए साधारण के लिए सबके लिए एक कोड अगर कोड चेंज नहीं होता है तो वही होगा तो वही होगा। भाग दे दीजिए, छः एक सात खत्म, बीस पाँच पच्चीस इक्कीस से भागा दीजिए तो चार, क्या है दोस्तों चार। लेकिन चार तो आपका चार आता है दोस्तों, चार मतलब बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार यानी गुरुवार आ रहा है। लेकिन आपका आंसर होगा दोस्तों, यदि लीप वर्ष होगा, लीप वर्ष होगा तो जनवरी और फरवरी में क्या करना है दोस्तों, एक घटा लेना, अर्थात एक घटा लेना, अर्थात बुधवार लिखना है। बस सिंपल सी बात है, यानी कि एक घटा लेना, चार में से घटा लेना, अर्थात तीन, बुधवार लिखना है। कब? लीप वर्ष में जनवरी और फरवरी माह में, अर्थात यहाँ लिख लीजिए लीप वर्ष में दोस्तों, लीप वर्ष में जनवरी और फरवरी में आंसर में एक घटा लें, घटा लें। कहिए सर हम नहीं घटाएँगे, तो कोई दिक्कत नहीं, आप नहीं घटाइए, आप यहीं घटा लीजिए। यहाँ घटाएँगे तो जीरो का मतलब सात, सात में से जीरो गया तो छः, और यहाँ घटाएँगे तीन मतलब दो, अर्थात तो कोड भी बदल दीजिए। आप रख सकते हैं तो यहाँ भी घटा, वहाँ जब नहीं घटाने की इच्छा, आंसर में नहीं घटाने की इच्छा है तो आप यहीं घटा लीजिए। अब यहीं घटा के जीरो मतलब सात, सात में से घटाएँगे तो छः, इसका मतलब दो, कोई दिक्कत नहीं, तब डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। सिंपल सी बात, बातें खत्म हो गई। अर्थात यहाँ आप क्या करेंगे, जनवरी की जगह पर ये नहीं आपका छः लिखाएगा, काम खत्म। जनवरी जगह पर छः, तब क्या हो जाएगा, जनवरी की जगह पर छः, तो आपको क्या करना होगा, आपको आंसर ही खत्म हो जाएगा। तो ये कट गया तो आपका हो गया बीस पाँच पच्चीस इकतीस, इकतीस में से नहीं तीन, और तीन मतलब बुधवार, तो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। ये रही दोस्तों। तो आइए दोस्तों, एक प्रॉब्लम है आपका, खुशी आठ अगस्त 2015 को, आठ हज़ार दो हज़ार पंद्रह बुधवार को अपना जन्मदिन मनाती है, तो 2020 में कब मनाएगी? खुशी है, मतलब खुशी खुशी वाला नाम लिए हैं, वहाँ कुछ दूसरा नाम था। ये आपका प्रॉब्लम यूपीएससी सी, सी साइट पे पूछा गया था। इसमें लोचा है, देखिए क्या लोचा है। इस मेथड जो निकालते हैं, ये चार उंगली जो हम आपको बताए हैं, ये आपका एग्जैक्ट दिन निकाल देता है, कौन सा दिन था, रियल में एग्जैक्ट दिन निकलता है इससे। और इस हिसाब में लोचा है, क्या लोचा है तो आइए देखते हैं। तो 8 अगस्त 2015 को कौन सा दिन था? बुधवार बता रहा है ना, देखते हैं बुधवार हकीकत में आता है कि नहीं आता है। तो 8 का 8 ही लिख देंगे, अब 15 का 15 लिख देंगे हमारे मेथड से। रही अगस्त, तो आप कहेंगे अगस्त सर हमने चार उंगली के इस्तेमाल करेंगे, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, जुलाई अगस्त तीसरा पर आ रहा है, जीरो तैंतीस जीरो पैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस आ रहा है, यानी कि मतलब अगस्त दो पर आएगा।
बीसवीं सदी क्या है? तो सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इस पर आ रहा है छोटका पर, छोटका मतलब छः, अर्थात हो गया। और पांचवा काम क्या करना दोस्तों, इसमें चार से भाग देकर पूर्णांक भाग लेते हैं, चार तिया बारह अर्थात तीन, और सात से भाग देकर शेषफल यानी सौ से सात, सौ से शेषफल पर ध्यान दे लेते हैं। आठ छः चौदह, सात दूना चौदह, तो यहाँ पर शेषफल एक बच जाएगा, और तीन एक चार, और चार दो छः, अर्थात क्या रहा दोस्तों छः, और छः मतलब छः मतलब तो सोमवार एक, सोमवार मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनिचर, यानी छः मतलब शनिवार। क्या रहा दोस्तों छः मतलब शनिवार, यानी आपका क्या है एग्जैक्ट दिन जो है दोस्तों शनिवार पड़ता है, लेकिन दिया क्या है आपको बुधवार। इस मेथड से दोस्तों एग्जैक्ट दिन निकलता है, आया है शनिवार और दिया है बुधवार। आप कहेंगे सर कहीं आप ही तो गलती नहीं निकाल रहे। नहीं दोस्तों मेरा गलती नहीं है, एकदम ओरिजिनल मेथड है। शनिवार है और दिया है बुधवार, तो आप बताइए कितना दिन वह कम दिया है, तो आप कहेंगे बुधवार है तो सोमवार मंगल बुध, यानी तीन दिन कम दिया है, अर्थात बुधवार का दिया है दोस्तों। अर्थात वह शनिवार को बुधवार इंडिकेट कर रहा है, शनिवार को वह बुधवार इंडिकेट कर रहा है। तो कहता है 2020 में कब मनाएगा, मतलब रहेगा तो उसका वही दोस्तों 8 अगस्त ही रहेगा, उसका भी 8 अगस्त 2020 रहेगा तो वही जन्मदिन, खाली दिन अलग होगा। तो कहेंगे 8 का हम लिख दिख रहा होगा, 8 का 8 ही लिख देंगे, 20 का 20 ही लिख देंगे, अगस्त का 2, और बीसवीं सदी का 6, कोड दोस्तों कोड 16 17 18 19 20, और इसका 5, अब बटे सात, सौ से सात, सौ से सात, आठ छः चौदह खत्म। इसको इसमें दे दीजिए, इसको इसमें दे दीजिए, बीस दो बाईस, बाईस में से भाग दीजिए यानी एक बच जाएगा दोनों मिला के, अब पाँच एक छः, अर्थात इसका भी दोस्तों शेषफल शेष छः निकल रहा है, छः मतलब शनिवार। अर्थात यहाँ पे है दोस्तों इसका जो है, इसका भी है शनिवार ही है। तो क्या करना है, ये क्या क्या है, यानी आता है इसका शनिवार, इंडिकेट क्या है दोस्तों बुधवार, और यहाँ भी आपका आ रहा है शनिवार, लेकिन जैसे यह गल, जिस तरह से गलती करेगा उसी तरह से आपको गलती लिखना है। अर्थात यह तीन दिन घट, यह घटा के लिखा तो आपको भी जो मांगा है उसको घटा के लिखना है, और यदि ये बढ़ा के लिखा तो जो मांगा है आपको फाइंड किया वो भी आपको दोस्तों बढ़ा के लिखना है। तो अभी बताइए क्या लिखा है, 8 अगस्त 2015 को आता है रियल में शनिवार, लेकिन लिखा है बुधवार। आपका भी आया है शनिवार, तो आप क्या लिखेंगे, मतलब कितना दिन वो घटा के लिखा है, तीन दिन तक, आप ही तीन दिन घटा दीजिए बुधवार। अर्थात दोस्तों उस दिन बुधवार पड़ेगा। तो आइए दोस्तों, तो 8 अगस्त 2015 और 2020 में कब मनाएगा? तो 8 अगस्त को ही मनाएगा, 8 अगस्त 2020। दिन चेंज हो सकता है दोस्तों, जन्मदिन कभी नहीं बदलता। आपका जिस जिस तारीख को जन्मदिन है उसी तारीख का सब दिन ही आएगा। फर्क इतना है कि वो दिन देखोगे तो आपका दिन चेंज हो जाता है। तो आइए इसको कंप्लीट कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों 2015, 2016 शॉर्ट में लिख लेते हैं, 16, 17, 18, 19 और 2020। तो यहाँ से यहाँ तक दोस्तों दो बढ़ रहा है, यहाँ से यहाँ तक दोस्तों एक बढ़ बढ़ेगा क्योंकि लीप ईयर है, और यहाँ से यहाँ तक दोस्तों एक बढ़ेगा, यहाँ से यहाँ तक एक बढ़ेगा, यहाँ से यहाँ तक फिर दो बढ़ जाएगा। लेकिन रियल में जानते हैं क्या होता है दोस्त, पता नहीं आपको पता होगा, लीप से साधारण में जाने से दो बढ़ता है। कि सर लीप में साधारण जाने से दो बढ़ता है तो अब साधारण से लीप में क्यों बढ़ा रहे हैं? तो दोस्तों हम पहले ही ये चीज़ हम लिख चुके हैं। एक लिखे थे हम एक, एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, तो देख रहे थे क्या एक दिन बढ़ जा रहा था लीप ईयर में, और जबकि हम लीप ईयर में हम एक मार्च से इकतीस दिसंबर लिख रहे थे तो नहीं बढ़ रहा था क्योंकि फरवरी शामिल नहीं हो रहा था। यानी फरवरी शामिल होगा तभी वह लीप में बढ़ पाएगा, वरना नहीं, मतलब लीप रहते हुए बेकार हो जाएगा। तो वही बात है, ये पीरियड जो बन रहा है दोस्तों 8 अगस्त से तो सोलह मनाया होगा, फिर 8 अगस्त, 8 अगस्त तो सोलह को, तो पीरियड जो बन रहा है दोस्तों 8 अगस्त से दो, आठ अगस्त 2016 का पीरियड, फिर 8 अगस्त 2016 से 8 अगस्त 2017। तो जैसे आप 8 अगस्त का पीरियड लिए तो फरवरी दोस्तों इसी में शामिल हो गया। बात समझिए, मजे की बात है। 8 अगस्त जैसे लिए 8 अगस्त 2015 से 8 अगस्त 2016, तो फरवरी दोस्तों इसी में शामिल हो गया, अर्थात ये इसी में आ गया, इसीलिए हम यहाँ दो बढ़ा दिए, और कोई बात नहीं था दोस्तों। अब यहाँ ले रहे हो तो 8 अगस्त 2016 से 8 अगस्त 2017, तो ये अगस्त से 17 जा रहा है, अर्थात लीप तो उसमें जा रहा है लेकिन फरवरी गायब हो गया है, फरवरी इसमें ऐड हो गया। इसलिए दोस्तों ये भी एक रहस्यमय बात था जो कि मैं आपको बड़ी बढ़िया से बता दिया हूँ, और हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ भी गए होंगे। तो यही कारण है कि साधारण से लीप में जाने पर दो बढ़ता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। साथ लीप से साधारण में जाने से दो बढ़ता है। आप समझिए क्या बढ़ता है, क्या है कि लीप से साधारण क्या है कि लीप में तो आता है ना उनतीस महीना, तो साधारण में जाकर जुट जाता है, दो हो जाता है। लेकिन यहाँ क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि 8 अगस्त 2015 से 8 अगस्त 2016 तो पीरियड जो हो गया इधर चला आया, अगस्त तक इधर गायब हो गया, उधर अगस्त से चलेगा 2017, तो बताइए उसमें भले गया लीप वर्ष उसमें गया लेकिन फरवरी उसके साथ नहीं गया, फरवरी इसके साथ आ गया, इसी जैसा हुआ। तो हम उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। तो आ जाइए, बुधवार है दोस्तों, तो बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनिचर, एतवार, सोमवार, मंगल, बुध, अर्थात बुध को ही अपना जन्मदिन वह मनाएगा। ऐसा रहा। तो अब कहें कैसे बनाएंगे, मतलब सर आप तो बोले वैसे फिर ऐसे, तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, जैसे आपको इच्छा करे आप वैसे बना सकते हैं। कंपेरिजन में ये होता है कि वर्ष वाला था तब तो आसान हो गया, मंथ वाला रहता है तो थोड़ा दिक्कत होता है। मंथ में भी आप क्या करना होता है, कौन सा महीना किस दिन का है, किस महीना किस दिन का है, तो लिखना पड़ता है, ऐसे उंगली पर करके लिख सकते हैं। तो क्या आप वैसे नहीं बना सकते? तो ऐसे ही बना सकते हैं, बस वही देखें। थोड़ा समस्या ये थोड़ी होती है कि थोड़ा स्टैंडर्ड लेवल पर क्या होता क्या है कि जित 8 अगस्त 2015 है तो बुधवार एक रियल में आ रहा है शनिवार, लेकिन लिख दिया है बुधवार, हो सकता है कुछ भी लिख सके। तो आपको करना क्या होगा कि दोनों को निकालना होगा, जो दिया हुआ है उसको भी निकालना होगा और जो मांग रहा है उसको भी निकालना होगा। क्यों जो दिया हुआ है उसको क्यों मांगे निकालेंगे, तो हम जांच करेंगे कि सही दिया है कि नहीं दिया है। इस चीज़ को जांच करने के लिए हम उसको भी निकालेंगे, और ये तो हमें निकालना है ये कि ये डायरेक्ट सर हम यदि एग्जाम में हम इसी को निकाल देंगे और आंसर ले आएंगे तो क्या गलत हो जाएगा? हो सकता है दोस्तों। आप एग्जाम किस लेवल के दे रहे हैं ये मायने रखता है। यदि एग्जाम सिंपल लेवल के दे रहे हैं तो हो सकता है कि आप इसी को निकालें और आंसर आ जाए, और, और कुछ एग्जाम ऐसा भी होगा जो इसको निकालें, इसको निकालें और आंसर नहीं आए, क्योंकि आप जानिए कि करता क्या है, यानी कि वह स्टैंडर्ड करने के लिए वह जिस रियल दिन नहीं देकर वह गलत दिन दे देता, आगे बढ़ा के या घटा के दे देता है। इसीलिए आप क्या कीजिए, दोनों निकाल लीजिए। अरे इतना सिंपल तो चार उंगली के इस्तेमाल करके हम आपको बताएं हैं, तो दोनों क्या है, दोनों निकाल लीजिए। यदि वो कंपेरिजन में आसान से बन जाता है तो कंपेरिजन, कंपेरिजन से ही बना लीजिए। यदि कंपेरिजन से आसान से नहीं बनता है, लगता है कि हम इसी से बना लेंगे, तो इसीलिए, इसीलिए हमने आपको दोस्तों दोनों मेथड बारीकी से बता दिया। मैं तो क्या आप बहुत अच्छे समझे होंगे दोस्तों। आज मेरी तबीयत कुछ अच्छी नहीं होने के कारण आज थोड़ा क्लास उदासपन लग रहा होगा, खैर कोई दिक्कत नहीं, ये ठीक हो जाएगा। बस दोस्तों आपका प्यार चाहिए, तबीयत तो ख़राब होते और जाते रहता है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। बस आप इसी तरह लगे रहिए। आज calendar कैसा लगा आप comment करके ज़रूर बताइएगा, और फिर मैं आपको एक अच्छे सौगात लेकर आऊँगा। तो आज यहीं तक, नमस्कार। लाइक comment शेयर ज़रूर करें।